गाइस राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप अच्छे ही होंगे और भगवान ऊपर वाले की कृपा से मस्त और स्वस्थ होंगे। तो गाइस अभी सुबह सुबह का टाइम है, आठ बजे हैं और हम लोग बच्चों को छोड़ के जस्ट अभी फ्री हुए हैं। फ्री होने के बाद ये चाय लेकर बैठे थे। चाय लेकर बैठे थे। जैसे ही मैंने फ़ोन को ऑन किया, मुझे इतनी दुखद खबर मिली। फ़ोन ऑन करते ही मेरा माइंड बिल्कुल मतलब काम करना बिल्कुल बंद कर दिया। तो गाइस एक यूट्यूबर है सपना, जिनका एक चैनल है। मैं उनकी वीडियोस हमेशा देखती हूँ। हम, मैं उनकी वीडियोस देखती हूँ, उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ मैं, सारी वीडियो देखती हूँ। तो गाइस इतना हंसता खेलता परिवार मतलब भगवान ने उनके साथ ऐसा करा मतलब मैं आप लोगों को क्या क्या ही बताऊँ। तो गाइस अब से चार साल पहले सपना की शादी हुई थी। शादी हुई थी तो जो कोरोना काल था, जो सेकंड लहर आई थी कोरोना काल की, उस टाइम पे उनके हस्बैंड की मौत हो गई थी और उस टाइम पे उनकी बेटी सिर्फ़ पाँच महीने की थी। पाँच महीने की बेटी थी, इतने दुखों का पहाड़ टूटा उस टाइम पे उस बेचारी पे। पूछो मत, उस दुखों के पहाड़ से कैसे कैसे वो उभरी। कुछ टाइम के बाद उनके ससुर ने सोचा कि मेरी बेटी है मतलब बहू बनाकर लाए थे, लेकिन मैंने अपनी बेटी माना उसको तो मैं इसको यहाँ से जाने नहीं दूँगा। तो उनके ससुर ने उनके छोटे बेटे से सपना की शादी करा दी। सपना की शादी करा दी तो गई उनका हंसता खेलता परिवार इतने खुश थे मतलब सभी लोग मतलब वो आ, कहते हैं ना कि हाँ दुख आते हैं फिर सुख भी आते हैं। तो वो जब सुख आए तो वो उस दुख को भूल चुके थे। अभी इतना हंसता खेलता परिवार इतने अच्छे से वीडियोस वगैरह बना रहे थे। और मैं तो उनकी सारी वीडियोस वगैरह देखती हूँ। तो गाइस अभी जस्ट दो दिन पहले ही उनके हस्बैंड जो Rajeev Chaudhari हैं, जो दूसरे हैं मतलब दूसरे हस्बैंड जो छोटे भाई से जिनकी शादी हुई थी, उनकी भी एक रोड एक्सीडेंट में मौत हो गई। वो इतनी मतलब इतनी स्पीड से कोई गाड़ी लेकर आया और उनको रोड एक्सीडेंट में बिल्कुल कुचल के चला गया। सच में गाइस इतना दुखों का पहाड़ टूटा उस बेचारे के ऊपर। मैं क्या ही बोलूँ, आप लोग खुद जान सकते हैं, जिसका पहला पति एक्सपायर हुआ, उससे उसकी एक बेटी थी पाँच महीने की और अब दूसरा पति भी एक्सपायर हो गया, उसकी चार महीने की बेटी है, दूसरी बेटी। मतलब भगवान राजीव जी की आत्मा को शांति दे और उनके माँ बाप को इस दुख से उभरने का हौसला दे, हिम्मत दे, जो अपने दोनों बेटों को खो चुके हैं। और सपना को भी हिम्मत दे भगवान बिहारी जी, वो उसको इतना स्ट्रोंग बनाए कि हाँ वो अपनी दोनों बेटी को पाल सकेगा। इस सच में उसके ऊपर बहुत दुखों का पहाड़ टूटा है। दो बेटियाँ हैं, बहुत प्यारी प्यारी सी बेटियाँ हैं, इतना हंसता खेलता परिवार था। सच में यार मतलब भगवान को नहीं करना चाहिए था ऐसे। भगवान क्यों करते हैं किसी किसी के साथ ऐसा? बहुत बुरा हुआ उनके साथ। और ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है गाइज़ मुझे भी शुरू में ट्रस्ट नहीं हुआ था। मैंने फिर इंस्टा पर जाकर देखा, यूट्यूब पर जाकर देखा, उनकी कोई वीडियोस नहीं थी। और अभी कुछ टाइम पहले वो मतलब दो तीन दिन, चार पाँच दिन पहले वो अपने मायके गई हुई हैं और उनका टाइटल था कि मैं कैसे रहूँगी राजीव जी के बिना पंद्रह दिन। ये टाइटल था उनका। और मैंने उनकी ये वीडियो देखी थी, वो पैकिंग वगैरह कर रही थी। और गाइस मतलब कुछ नहीं कह सकती कि क्या कब किसके साथ क्या हो जाए, कुछ नहीं कह सकते। तो भैया मेरा और एक बात और, जब उनके पहले हस्बैंड एक्सपायर हुए थे तो बहुत से लोगों ने इतने ऐसे ऐसे कमेंट्स किए थे कि कैसी है मतलब आप लोगों को कुंडली दिखानी चाहिए थी या फिर खा गई अपने पति को, ऐसे ऐसे कमेंट्स किए थे। तो गाइस प्लीज़ यार ऐसे कमेंट्स मत करो, किसी के भी साथ कुछ भी हो सकता है, कुछ नहीं पता किसी के लाइफ का, इन सांसों का हमारे कुछ नहीं पता कब किसके साथ क्या हो जाए। तो भैया जो थोड़ी बहुत ज़िंदगी है उसको हंसते खेलते काट लो, कुछ नहीं रखा इसमें, लड़ाई झगड़े में कुछ भी नहीं रखा है, कब किसके साथ क्या हो जाए कुछ नहीं कह सकते। तो भगवान बस मैं यही कहना चाहूँगी, प्लीज़ एक तो नेगेटिव कमेंट्स मत करो, क्योंकि अगर वो अभी वीडियो तो अभी तो इस कंडीशन में नहीं होगी कि हाँ वो वीडियो डालेंगी, लेकिन अब एक दो महीने बाद अगर वो वीडियोस डालती हैं और अगर वो आप लोगों के नेगेटिव कमेंट्स देखेंगी तो कितना, एक तो बेचारी पे इतने दुखों का पहाड़ टूटा है और कुछ आप लोगों के ये नेगेटिव कमेंट्स देखकर और टूट जाएगी। तो प्लीज़ भैया ऐसे कमेंट्स मत डालना कि हाँ उसके बेचारी की लाइफ बिल्कुल बर्बाद हो गई, हो जाए। लाइफ तो बर्बाद हो ही गई, बस अब वो उसको इतना साहस, इतनी हिम्मत देना कि हाँ वो अपनी दोनों बेटियों की केयर कर सके, उनको पाल सके। और उनके मम्मी पापा इतना वो मतलब बेचारे के दोनों बेटे ही चले गए, इतना वो देना भगवान कि हाँ वो आगे चल सके अपनी। सच में यार मैं, मेरे मुंह से तो कोई वर्ड निकल भी नहीं रही, मैं क्या ही बयां करूँ, कैसे बोलूँ, मतलब मेरी चाय भी ऐसी रखी रह गई। इस, इस वीडियो के थ्रू मैं आप लोगों को दो मैसेज देना चाहती हूँ। प्लीज़ एक तो आप लोग नेगेटिव कमेंट्स मत करना बेचारी के लिए, और दूसरा और कुछ नहीं रखा भैया इस ज़िंदगी में, सब मिलजुल के रह लो, कुछ भी नहीं रखा, इन सांसों का कुछ नहीं पता कब किसके साथ क्या हो जाए। तो चलिए गाइस, और भगवान राजीव जी की आत्मा को शांति दे। तो और सपना को और उनके मम्मी पापा को इतना स्ट्रोंग बनाना भगवान कि वो इस दुख की घड़ी को झेल सके और अपनी आगे की लाइफ अच्छे से जी सके भगवान, सच में गाइस। तो चलिए गाइस इस वीडियो का मैं यहीं पे करती हूँ। Bye bye.